सो हेलो बच्चा लोग, वेलकम बैक। और अब आपका एग्जाम एकदम सर पे है, आठ से नौ दिन बचा है, तो चलिए आपका थोड़ा सा बोझ हल्का किया जाए। प्लस 44 मार्क्स Physics में लाना बहुत ईजी है, लेकिन आपको ध्यान से इस चीज़ को सुनना होगा। छोटा सा वीडियो है, एक एक बात को सुनिए और चीज़ों को प्लीज़ फॉलो कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने उस पीडीएफ फाइल पे जहां आपको बताया जाएगा कि प्लस 44 कैसे लाया जा सकता है। सो ये वो टॉपिक्स के नाम है जिनमें आपका इनपुट कम लगता है, लेकिन यहां से आपको आउटपुट मैक्सिमम है और गारंटीड है, राइट। सबको पता है कि मॉडर्न Physics बहुत इंपॉर्टेंट या फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, और यहाँ पे आपका एटॉमिक Physics, फोटो इलेक्ट्रिक, ये सभी आपको इंपॉर्टेंट है। आप यहाँ पे on an average 16 marks secure कर सकते हो। वर्नियर एंड स्क्रू गेज में आप 4 नंबर सिक्योर कर सकते हो। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट से आपको इस बार भी सवाल फ्रीक्वेंटली पूछा गया, पहले भी पूछा गया है, right. Alternating current RLC circuit पे आपको बहुत सवाल बनता है। Zener diode, logic gates, transistors, earth's magnetism, magnetic property, polarisation, EM waves and communication systems. तो ये कुछ ऐसा टॉपिक्स है जिसको बच्चा लोग थोड़ा सा इग्नोर करता है, ज़्यादा समय वो अपना इलेक्ट्रोडायनामिक्स या फिर मैकेनिक्स में ही इन्वेस्ट करने लगते हैं, ठीक है। इनको अगर आप टोटल करें तो ये आपका मिनिमम 44 नंबर है। ट्रस्ट में यहाँ पे मैंने बहुत मार्जिन लिया है, बहुत कम मार्जिन लिया है बेसिकली, और आपका ये मिनिमम 44 नंबर है, इससे ज़्यादा भी पॉसिबल है। और यहाँ पे सिर्फ आपको प्रॉब्लम नहीं बताया जा रहा है, इसका सोल्यूशन भी आपको बाजू में दिया गया है। आपका काम ईजी हो जाए तो हर टॉपिक का जो वीडियो लिंक है, और ये कम से कम समय में आपको आ, यहाँ पे वीडियो में लेक्चर आपका होने वाला है, सेशन फॉर्मूला रिवीजन आपका यहाँ पे होने वाला है, राइट। मॉडर्न Physics से लेके सभी का यहाँ पे आपका वीडियो लिंक है। और सर कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद हम लोग उसको अप्लाई कैसे करेंगे, तो ये आपका हो गया प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का लिंक, राइट। और जहां जहां आप यहाँ पे देख रहे हैं will be uploaded before twenty second August, तो ये आपको डेफिनेटली अपलोड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये 44 नंबर, नंबर अगर आप सिक्योर कर लेते हो तो इसके अलावा आप 20 नंबर तो और सिक्योर कर ही लोगे। मिनिमम की बात चल रही है यहाँ पे, मिनिमम की बात यहाँ पे चल रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आप चीज़ों को अब अपना प्लान करें। अगर आपने इसमें से टॉपिक्स को छोड़ा हुआ है तो आप इसको प्लीज़ करें, इजी टॉपिक्स है, चार चार नंबर यहाँ पे आपको हर टॉपिक्स में 100% सिक्योर किया जा सकता है, ठीक है। इस पीडीएफ का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड करें। इस लिंक्स के ऊपर आपको सिर्फ क्लिक करना है और आप ऑटोमेटिकली उस यूट्यूब वीडियो के लिंक पे चले जाएंगे, राइट। और जिन बच्चों की भूख इस लिंक से भी ज़्यादा है उन बच्चों को पता है कि नीचे आपको मिलेगा एक GOLD Mine Link, आप उसको भी जाके चेकआउट करें, आपको और ज़्यादा वीडियोस और प्रॉब्लम सॉल्विंग लिंक्स के, अ, यूट्यूब वीडियोस मिलेंगे। चलिए, take care, bye bye and best of luck.